नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, Bihar DElEd admission 2024 के लिए प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। आप सभी अपना स्कोर कार्ड डाउनलोड कर चुके होंगे। जनरल वाइज कितना रैंक मिला है और कैटेगरी वाइज आपको कितना रैंक मिला है आप सभी देख चुके होंगे। और कैटेगरी रैंक के आधार पर ही आप सभी को कॉलेज आवंटन किया जाएगा। तो आगे की क्या प्रक्रिया रहने वाली है इस वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं, ताकि आप आगे की प्लानिंग कर सकेंगे। कहां पर आपको डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, उन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप सभी को अभी से तैयार कर लेना है, ठीक है। तो काउंसलिंग की पूरी प्रक्रिया को समझेंगे और यह प्रक्रिया जल्द ही शुरू होने वाली है और जल्द ही इसका नोटिफिकेशन आएगा, जिसमें आप सभी को पूरा शेड्यूल मेंशन किया हुआ रहेगा कि कब से क्या होने वाला है। तो क्या होने वाला है वो सारी चीज़ें इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। आप सभी कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा कि आपको कितना रैंक किस कैटेगरी से मिला है, कितना मार्क्स ऑब्टेन हुआ है, वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो काउंसलिंग की प्रक्रिया में सबसे पहला जो आपका प्रक्रिया होने वाला है, अब जैसे ही नोटिस आएगा तो डेट मेंशन होगा, उसमें आपका पहले रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन आपका ऑनलाइन चलेगा और यह किस डेट से होने वाला है वो आपको डिटेल्स नोटिफिकेशन में पता चल जाएगा, वो हम आपको आगे भी बता देंगे। तो रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। रजिस्ट्रेशन ऐसे स्टूडेंट का होगा जो स्टूडेंट मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स को प्राप्त कर लिए हैं, यानी कि क्वालिफाइंग हो चुके हैं। फेल स्टूडेंट का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपको यहाँ पर पूरा डिटेल फिलअप करना ही है। उसके बाद आपका कॉलेज चॉइस होगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन जैसे ही कर लेते हैं, लॉगिन कीजिएगा तो आपको कॉलेज चॉइस करने का मौका मिलेगा। कॉलेज चॉइस आप अपने मनपसंद को कॉलेज को चॉइस करेंगे और इसी आधार पर आपको कॉलेज आवंटन भी किया जाएगा, ठीक है। तो मनपसंद कॉलेज आप अपने रैंक के अनुसार करेंगे, जिससे कि आपको कॉलेज आवंटन भी हो जाए फर्स्ट मेरिट लिस्ट में ही और आपका एडमिशन भी हो जाए। तो इस तरीके से आपको रैंक के आधार पर कॉलेज का चॉइस करना है। जब आप कॉलेज चॉइस कर देते हैं तो यहाँ पर उसके बाद आपको एप्लीकेशन फ़ी भी पेमेंट करना पड़ेगा। कॉलेज चॉइस प्रक्रिया में शामिल होने के लिए आपको आवेदन शुल्क का भी भुगतान करना पड़ेगा। जनरल को यहाँ पर पाँच सौ रुपया भुगतान करना पड़ सकता है और जो कैटेगरी के स्टूडेंट हैं, बाकी जितने भी कैटेगरी हैं, उनको यहाँ पर तीन सौ पचास रुपया ऑनलाइन आवेदन शुल्क के रूप में भुगतान करना पड़ सकता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर रिसीविंग मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो आप कॉलेज चॉइस किए हैं इसी के आधार पर आपको कॉलेज आवंटन किया जाएगा, कॉलेज अलॉटमेंट लेटर मिलेगा, जिसमें आपको पता चलेगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है, यानी कि जो कॉलेज चॉइस में डाले हैं उसमें से कितने नंबर का कॉलेज आपको आवंटन किया गया है। और यह आवंटन आपके कॉलेज चॉइस पर ही डिपेंड करता है। मार्क्स जो आपको मिला है वो तो मिल ही चुका है, उस आधार पर आपको रैंक मिल ही चुका है। अगर आपका ज़्यादा रैंक भी है तब भी आपको अच्छा कॉलेज, गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, बशर्ते आपको कॉलेज चॉइस पर ध्यान देना है। अगर आपका मार्क्स अच्छा है, रैंक बहुत अच्छा है, यानी बहुत कम रैंक है, फिर भी आपको कॉलेज चॉइस में अगर गलती हो जाता है तो कॉलेज सरकारी नहीं भी मिल सकता है, प्राइवेट कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता है, ठीक है। तो ये कॉलेज आवंटन प्रक्रिया उसके बाद किया जाएगा, उसमें आपको कॉलेज का नाम पता चलेगा, उस कॉलेज में जा कर के आपको क्या करना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। उसी को काउंसलिंग भी बोल सकते हैं। सभी डॉक्यूमेंट्स की वहाँ पर जांच होगी। जैसे ही आपका डॉक्यूमेंट्स जांच होता है, सब कुछ सही रहता है, तो आपका एडमिशन ले लिया जाएगा। और वहाँ पर एक साल का शुल्क जो होगा कॉलेज का, वह भी आपको एडमिशन के समय कॉलेज द्वारा जमा ले लिया जाएगा। सरकारी कॉलेज आपको मिलता है तो ड्राफ्ट के माध्यम से आपको जमा करना पड़ेगा। तो फर्स्ट ईयर का जो शुल्क होगा वो आपको ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार पाँच सौ, साढ़े दस हज़ार, दस हज़ार के आसपास आपको भुगतान करना पड़ेगा ड्राफ्ट के माध्यम से। अगर वहीं प्राइवेट कॉलेज मिलता है तो आपको एक साल का शुल्क जो है साठ हज़ार रुपया का डिमांड किया जा सकता है। तो एक लाख बीस हज़ार प्राइवेट कॉलेज में, और सरकारी कॉलेज में अगर आपको एडमिशन मिलता है, अलॉट होता है, तो यहाँ पर बस आपका दो साल में लगभग पच्चीस हज़ार से ज़्यादा रुपया आपको नहीं लगेगा, इसके अंदर अंदर आपका सिमट जाएगा, ठीक है। तो यही है, सरकारी कॉलेज में कम शुल्क लगेगा और प्राइवेट कॉलेज में आपको ज़्यादा शुल्क लगेगा। तो आपको कॉलेज चॉइस सही तरीके से करना है, इस पर हम आगे वीडियो बना देंगे। और आप सभी रैंक कैटेगरी वाइज और कितना मार्क्स आपको प्राप्त हुआ है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो चीज़ें बात कर लेते हैं हम। इससे संबंधित कोई भी जानकारी के लिए आपको अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को खोल लेना है और गूगल ब्राउज़र में आपको सर्च करना है Kosi Study या Kosi study dot com. आप इस तरीके से सर्च करेंगे तो इस तरीके से पेज आपका खुलकर सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप सभी देखेंगे डीएलएड का रिजल्ट आया है, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आप सभी को लगेगा वो आप सभी यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं Bihar DElEd डॉक्यूमेंट्स में आपको क्या-क्या लगने वाला है। तो जैसे ही नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एडमिशन से संबंधित पूरी जानकारी तो आपको मिल ही जाएगी यहाँ पर, और ये डॉक्यूमेंट्स आप सभी को एडमिशन के समय लगेगा ही, ठीक है।
और इंटर में आपको कम से कम 50 प्रतिशत नंबर होना ज़रूरी है। अगर आप एस सी एस टी जाति से हैं या कोई भी कैटेगरी से हैं तो आपको यहाँ पर पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी, यानी कि आपका कम से कम 45 प्रतिशत मार्क्स होनी चाहिए। और एडमिशन के लिए आपको एक जनवरी 2024 को सभी कोटि के स्टूडेंट के लिए कम से कम 17 वर्ष आयु होना चाहिए, अधिकतम यहाँ पर निर्धारित नहीं है। तो डॉक्यूमेंट्स में जो आप सभी को लगेगा ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप सभी को एडमिशन के समय लगेगा, लेकिन फ़िलहाल में आप सभी को क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लेना है वह जो है आपका पहले यहाँ पर देख लीजिए, जाति आवासीय और आय प्रमाण पत्र जो है यहाँ पर आप सभी ऑनलाइन कर दीजिए। जाति आवासीय और आय प्रमाण पत्र आप सभी अभी ऑनलाइन कर दीजिए। और यहाँ पर सीएलसी आपको ओरिजिनल लगेगा। बस इतना इतना डॉक्यूमेंट्स आप सभी अभी तैयार कर लीजिए। और जैसे ही जो है एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है उस समय आप सभी बाकी डॉक्यूमेंट्स को तैयार कर लीजिएगा। लेकिन अभी के समय जाति आवासीय और आय प्रमाण पत्र आप ऑनलाइन कर दीजिए और सीएलसी आपका ओरिजिनल लगेगा, जहां से आप ट्वेल्थ पास किए हैं वहां से आपको सीएलसी मिला होगा, ठीक है। और नीचे आएंगे तो इससे संबंधित और भी जानकारी आप सभी को मिल जाएगी। इसके अलावा नीचे आएंगे तो यहाँ पर जो है एडमिशन का जो प्रोसेस होने वाला है, कॉलेज चॉइस जो आप सभी का होने वाला है वो किस तरीके से होने वाला है, यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर कॉलेज चॉइस प्रक्रिया से संबंधित पूरी जानकारी यहाँ पर अपडेट की गई है, ठीक है। सबसे पहले तो आपका रजिस्ट्रेशन कॉलेज चॉइस होना है, उसके बाद मेरिट लिस्ट आएगा, उसके बाद नामांकन प्रक्रिया होगा। और यहाँ पर आप सभी देखेंगे किस कैटेगरी के स्टूडेंट को कितना शुल्क आवेदन शुल्क के रूप में भुगतान करना पड़ेगा, उसकी जानकारी भी यहाँ पर दी गई है। तो आप सभी यहाँ पर विजिट जरूर कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। वीडियो को लाइक कीजिए, नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।